इस दोनों में हम डिपरेंट्स और सिमिलिर्टीज को जानेंगे अगर हम एबल की बात करें तो अगर किसी में जिनरल अबिलिटी है तो हम इसको अबल कहते हैं जैसे कि हम इसको अगर सेंटिंस में इस्तिमाल करें तो यह हम नार्मल रूटीन में इस्तिमाल करते हैं अब ही capable की वागर हम बात करें तो capable having the power or ability to do a particular thing gifted जो God gifted चीज़े होती है जैसे के show your teacher what you are capable of या इसके इलावा हम यह भी इस्तिमाल कर सकते ही is capable of running three miles at a stretch तो यह किसी की वो साथियत होती है जो किसी में हास बंदे में particular होती है जो हर बंदे में नहीं पाई जाती है अगर आपको हमारी वीडियो इनपार्मेटियो लेगे तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें शुक्रिया